Hello friends, welcome to our channel. आज जो मैच होगा Australia versus West Indies second ODI match होगा। पहले मैच में पहले ही बोला था वेस्ट इंडीज थोड़ा सा अनकंफर्टेबल रहेगा क्योंकि ऐसे ऐसे प्लेयर हैं ऑस्ट्रेलिया की तरफ से जो आपको ऑल आउट भी करेंगे और ऊपरी क्रम का बल्लेबाजी रन आपको जिता देगा। मैंने पिछले मैच में ही कहा था कुछ बॉलर जो है पिछले मैच के जो हीरो थे एक्स बाल्टेट वो आज हो सकता है अनअवेलेबल है और ट्रेविस हेड जो ओपनिंग करते हैं वो अनअवेलेबल हैं, तो हो सकता है उसकी जगह पर एम शॉर्ट ओपनिंग करे या आपको जे एफ मैकगुर्क ओपनिंग करे। जो भी ओपनिंग करेंगे उनको अपनी टीम में रखना ही रखना है। ये पहले ये देख लेते हैं ये मैच कहाँ होने वाला था। ये मैच सिडनी के ग्राउंड पर है। सिडनी का ग्राउंड बहुत ही बेहतरीन ग्राउंड है और ये बैटिंग के लिए बहुत ही परफेक्ट पिच है। यहाँ का एवरेज स्कोर देखेंगे तो करीब करीब 300 का करीब जाता है, मीन्स 280 285 यहाँ का एवरेज स्कोर जब है तो आप समझ सकते हैं 300 पार भी कर सकता है। मतलब बैटिंग के लिए बहुत अच्छा है, बॉलिंग के लिए भी अच्छा है। सेकंड पाली में बॉलर को थोड़ा सा मदद मिलता है, मीन्स की थोड़ा सा स्विंग मिलता है और स्पिनर को भी मदद मिलता है। और वेस्ट इंडीज़ जो है थोड़ा सा नए प्लेयरों के साथ खेल रहे हैं जिसके कारण थोड़ा सा अनकंफर्टेबल है। पिछले मैच में के कार्टी ने बहुत अच्छा बैटिंग किया था, रोस्टन चेस ने बहुत अच्छा बैटिंग किया था। थोड़ा सा और अपने कैप्टन जो है आपको साई होप को थोड़ा सा और बैटिंग करना पड़ेगा। इस तरह से जो भी है हम लोग को तो सिर्फ और सिर्फ देखना है कि हम लोग को ड्रीम इलेवन का टीम कौन सा बनेगा जिसके कारण हम लोग ड्रीम इलेवन टीम अपना जीत सकते हैं। तो ये पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं दोनों का प्लेइंग इलेवन का। दोनों का प्लेइंग इलेवन में थोड़ा बहुत चेंजिंग है, थोड़ा बहुत चेंजिंग है। जैसे एम शॉर्ट आपको आएंगे ओपनिंग करने के लिए जॉश इंग्लिस के साथ, मेरा जो मानना है। उसके बाद कैमरून ग्रीन आएंगे, स्टीवन स्मिथ आएंगे, मार्कस लबुसेन आएंगे, जे एफ मैकगुर्क आएंगे, ए हार्डी आएंगे, सीन एबॉट बॉलिंग करेंगे और जो एक्स बाल्टेट ने पिछले मैच में अच्छा खासा बॉलिंग किया था उनके जगह पर हो सकता है जेस हॉजलवुड आएगा। तो जे हॉजलवुड जो आएंगे इनका लाइन लेंथ बहुत अच्छा है, मीन्स कि ये बहुत ही परफेक्ट प्लेयर है अपने ड्रीम टीम के लिए। फिर एल मॉरिस, एडम जंपा, ये आपका ऑस्ट्रेलिया का प्लेइंग इलेवन हुआ। वेस्ट इंडीज का देखा है तो अल्थनेज और जे ग्रिप्स ओपनिंग करने के लिए आएंगे। फर्स्ट डाउन के कार्टी, के कार्टी ने मैं पहले ही बोलता किसी भी टीम का अगर पहला डाउन का प्लेयर जो है मीन्स कि वो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है, इसलिए वो अपने टीम के लिए फर्स्ट डाउन बैटिंग करने के लिए आ रहा है, इसलिए उस टीम के प्लेयर को जरूर रखिएगा, मैंने प्रत्येक मैच में बोलता हूँ। फिर साई हो पाएगा, के हुड आएंगे, Roston Chase, Hayden Walsh, R Shepherd. R Shepherd बहुत ही अच्छे प्लेयर है, नो डाउट। पिछले मैच में जीरो रन पे आउट हो गए थे, लेकिन इस मैच में बहुत ही ज़्यादा परफॉर्मेंस अच्छा करने वाले हैं और हो सकता है कि वो एक दो विकेट निकाल भी लें। एम फोर्डे, जी मोटी, थॉमस और के ओटली, ये आपको बारह सदस्य मैंने टीम रखा है। हो सकता है एक आध प्लेयर आपको ना खेले, उसकी जगह पर कोई और आएंगे तो उसको आप उस जगह पे चेंज कर सकते हैं। अब ड्रीम टीम का बात आता है, तो ड्रीम टीम का बात आता है और ऑस्ट्रेलिया के पिच पे जब मैच होता है तो ऑस्ट्रेलिया के बैटिंग और बॉलिंग थोड़ा सा आपको ज़्यादा रखना ही पड़ेगा। हम बात करते हैं सबसे पहला प्लेयर। सबसे पहला प्लेयर पिछले मैच के हीरो कैमरून ग्रीन, आपको बॉलिंग करेंगे, दस ओवर का पोटा कोटा भी पूरा करेंगे। आपको ऊपरी क्रम में फर्स्ट डाउन, मैंने पहले बोला था फर्स्ट डाउन का जो प्लेयर होता है वो बहुत ही अच्छे प्लेयर होते हैं, उनको आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। तो पहला आपका फर्स्ट कैमरून ग्रीन हो गया। दूसरा आप देखते हैं एम शॉर्ट अगर ओपनिंग करने के लिए आते हैं तो एम शॉर्ट रहेंगे, विकेट कीपर में जोश इंग्लिस, तो दोनों प्लेयर आपके रहेंगे एम शॉर्ट तीसरा जो इंग्लिश। यहाँ का देखा जाएगा तो आपको विकेट विकेट जो है स्टार्टिंग में थोड़ा सा स्विंग करेगा। अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है तो तीन एक चौथा प्लेयर आपको स्टीवन स्मिथ, इससे ज़्यादा बैटिंग नहीं रखना है, इतना पे ही वो चेस कर लेगा, चाहे बहुत ज़्यादा स्कोर कर लेगा। मान ले एब सेकंड में भी बैटिंग करने के लिए आएगा तो ड्रीम टीम का हिस्सा नहीं बनेंगे, करीब करीब वही रहेगा, तो तीस पैंतीस उनचालीस का रहेगा। आपको इसमें जो भी पॉइंट लाना है पचास प्लस, पचास प्लस पॉइंट ओडीआई में लेके आ गए, मीन्स की आपको ड्रीम टीम के वो प्लेयर हो गए। तो आपके चार प्लेयर हो गए। पांचवा player Josh Hazlewood, Josh Hazlewood line length के साथ गेंदबाजी करेंगे और उनको विकेट मिलेगा ही मिलेगा, दो से तीन विकेट निकालेंगे तो जोश हैजलवुड भी आपके पांचवें प्लेयर हो जाए। छठे प्लेयर, छठे प्लेयर में दो प्लेयर, एक है सीन एबॉट और एडम जंपा। तो मैं उसकी सीन एबॉट फास्ट बॉलर में रखिएगा, सीन एबॉट को भी रख लीजिएगा छठे में, और सातवां में एडम जंपा। अगर हमारे प्लेयर नहीं जुट पाते हैं तो आपको एडम जंपा दो विकेट निकालेंगे ही निकालेंगे, सीन एबॉट भी दो विकेट निकालेंगे, तो पच्चीस दूना पचास पॉइंट, पचास पॉइंट प्लस आएगा तो आपको ड्रीम टीम का हिस्सा होंगे, तो सातवें प्लेयर वो हो गए। आठवें player Roston Chase, no doubt Roston Chase को आप रखना ही रखना है, विकेट गिरेगा ऊपरी क्रम में, रोस्टन चेस आपको अच्छा खासा प्रदान करेंगे। नौवां player Romario Shepherd, R Shepherd, ये भी आपको बहुत अच्छा खासा पॉइंट देने वाले हैं कल के मैच के लिए। दस और ग्यारह आज के मैच में मेरे ख्याल से के कार्टी को आप मत रखिएगा, के कार्टी थोड़ा सा हो सकता है जल्दी आउट हो जाएंगे। साई होप, साई होप दसवें प्लेयर हो गए। अब ग्यारहवें प्लेयर में एक आप के कार्टी के साथ जाइए, के कार्टी या के होडगे, के होडगे या जी मोटी, जी मोटी या ओ थॉमस। हम तो ओ थॉमस के साथ जाएंगे। रीज़न क्या है कि ओ थॉमस जो है हो सकता है लेफ्टी बॉलिंग करेगा तो और एक आध विकेट निकाल सकते हैं ऊपरी क्रम के बल्लेबाज को ऑस्ट्रेलिया के, इसलिए आपको ग्यारहवें प्लेयर में आप चार पांच टीम छोटी बनाइएगा तो किसी किसी को चेंज करके आप बना सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन का बात आता है, कैमरून ग्रीन पिछले मैच के भी हीरो हैं, आपको इनको रखना ही रखना है। अगर एम शॉट ओपनिंग करने के लिए आते हैं, थोड़ा सा इस बात को ध्यान रखिएगा, एम शॉट ओपनिंग करने के लिए आते हैं तो कैप्टन रहेंगे और टीम के हिस्सा भी रहेंगे। अगर जेफ मैक गुर्क आएंगे, क्योंकि आपको जो टॉस होने के बाद होता है उसमें जो प्लेइंग इलेवन आता है उसमें पता चल जाता है कौन ओपनिंग करने के लिए आएंगे, चाहे ड्रीम क्रिकवाइज में भी आप देख लीजिएगा, तो एम शॉट्स को रख सकते हैं। तीसरा आप जोश इंग्लिश को भी रख सकते हैं क्योंकि बल्लेबाजी पिच है। चौथा पांचवा जो है रोस्टन चेस, रोमारियो शेफर्ड और साई होप, वेस्ट इंडीज के ही ये तीन प्लेयर बहुत ही खतरनाक है, डेंजरस है। हो सकता है कल के मैच में आपको साई होप का सेंचुरी भी देखने को मिल जाए मेरे अंदाज से। तो ये आपका जो है ड्रीम इलेवन टीम हो जाएगा और ड्रीम इलेवन टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन बदल बदल कर आप बना सकते हैं। Cameron Green captain, vice captain Shai Hope, Shai Hope captain, vice captain M Salt, Shai Hope captain, vice captain Roston Chase, Roston Chase captain, vice captain M Salt. और जोश हैजलवुड को भी आप कैप्टन जरूर बनाइएगा, क्योंकि ये भी हो सकता है कि तीन चार विकेट स्टार्टिंग में ना विकेट पहले एक दो विकेट लेके लास्ट में भी दो तीन विकेट लेके ये भी आपके ड्रीम टीम के कैप्टन के प्रबल दावेदार हो जाएंगे। इस तरह से जो टीम बनाइएगा ऑस्ट्रेलिया वेस्ट इंडीज जो है वर्सेस सेकंड ओडीआई मैच, इस टीम से बनाकर आप बहुत बड़ा रकम जीत सकते हैं।